Hello friends, आज मैं अपने kitchen में लेके आई हूँ बहुत ही स्पेशल सी ड्रिंक की recipe. तो आज हम अपने kitchen में बनाने वाले हैं Summer special drink जो सभी को बहुत ही पसंद आने वाला है। गर्मियों के मौसम में खासकर क्या होता है ना, खाने का मन नहीं होता है, तो हमें सोचना पड़ता है कि हम ऐसी कौन सी चीज़ बनाएँ जिससे हमारा पेट भी भर जाए और हमें खाना भी नहीं खाना पड़े। तो चलिए इस recipe बनाना शुरू करते हैं। Welcome back to my channel. सबसे पहले गैस पे हमें रखना है एक कढ़ाई या पैन, कुछ भी रख लीजिए। इसमें हम डाल देंगे एक लीटर दूध। यहाँ पर हमने जो है ना दूध एकदम फुल फैट लिया हुआ है। इसे मैंने पहले से ही गर्म कर रखा था, तो मैं यहाँ पर इसको ज़्यादा देर तक बॉईल नहीं करने वाली हूँ। पहले यहाँ पर हम इसको चलाते हुए ना इसको हम गर्म करेंगे। तो अगर आप चाहें तो इसको कम क्वांटिटी में बना सकते हैं। मैं पाँच लोगों के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पर एक लीटर दूध ले रखा है। दूध को हम चलाते हुए इसको पकाएंगे। तो यहाँ पर मैंने गैस के फ्लेम को हाई रखा है। हाई फ्लेम पे ही हम इसको बॉईल करेंगे, क्योंकि अगर लो फ्लेम पे इसे पकाएंगे तो काफ़ी टाइम लगेगा। तो यहाँ पर आप थोड़ी देर बाद देखेंगे दूध हमारा अच्छी तरह से बॉईल होने लगा है। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी डाल दिया इसमें चीनी। तो मीठा इसमें थोड़ा ज़्यादा ही रखेंगे, क्योंकि इसमें हम साबूदाना यूज करने वाले हैं। अगर मीठा कम रहेगा तो साबूदाना जो है ना फीका लगेगा, तो इसलिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी इसमें जो है ना चीनी डाल रखी है। अगर आपको मीठा मतलब कम पसंद है या कम खाना चाहते हैं तो आप थोड़ी सी चीनी कम भी कर सकते हैं। चीनी को डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे ना बहुत ही अच्छी तरह से दूध हमारा बॉईल हो रहा है। अब यहाँ पर मैंने डाल दिया चार से पाँच बड़े चम्मच, यहाँ पर हम डाल देंगे रूह अफ़ज़ा। तो यहाँ पर जैसे ही मैंने रूह अफ़ज़ा डाला है, आप देखेंगे ना दूध का कलर थोड़ा चेंज हो गया है। अब इसी तरह से हम इसको ना चलाते हुए पकाएंगे जब तक एक लीटर दूध से तीन पाव के करीब दूध ना हो जाए। तो यहाँ पर ढाई सौ ग्राम के करीब हम दूध मतलब कि ख़त्म कर देंगे इसको पकाते हुए। यहाँ पर आप देख रहे होंगे कितना अच्छा सा कलर आ गया है, हल्का हल्का सा। अब इसी में हमने डाल दिया है चार से पाँच जो है ना काजू और बादाम, उसको बारीक बारीक चॉप कर लिया है और इसमें हम डाल देंगे। तो यहाँ पर पकाते पकाते ये तीन पाव के करीब जो हमारा दूध हो गया है। अब इसे हम रख देंगे साइड में ठंडा होने के लिए। अब गैस पे हमने चढ़ा लिया है एक दूसरा बर्तन और इसमें मैंने डाल दिया है आधी कटोरी जो है ना साबूदाना। साबूदाना को मैंने पहले से ही भिगा दिया था, ये देखिए। अगर भीगे हुए साबूदाने का आप यूज करेंगे तो इसे पकाने में चार से पाँच मिनट लगेगा। अगर वहीं हम बिना भिगाया हुआ साबूदाना डालेंगे ना, इसको दस से पंद्रह मिनट लग जाएगा। तो इसलिए आप साबूदाना अगर भिगा के यूज करेंगे ना तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा, मतलब जल्दी से कुक हो जाएगा। अब इसे हमें पकाना है बॉईल होने तक, जब तक कि साबूदाना ऊपर ना हो जाए। यहाँ पर आप देख रहे होंगे सारे साबूदाना ऊपर आ गए हैं और एकदम मतलब कि ट्रांसपेरेंट हो गए हैं। अब इसे हमें क्या करना है, एक छन्नी वाले बर्तन से इस तरह से छान लेंगे। यहाँ पर आप देख रहे होंगे ना जैसे मैजिक बॉल होता है ना उस तरह से साबूदाने दिखने लगे हैं। इसको छन्नी में छानने के बाद इसके ऊपर से हम नॉर्मल पानी डाल देंगे और इसको ठंडा कर लेंगे और इसको इस तरह से चला देंगे ताकि इसमें जितना भी एक्स्ट्रा पानी है ना वो निकल जाए।
इसके ऊपर मैंने खूब अच्छी तरह से ठंडा पानी डाल दिया है। अब इसे हम, अगर आप चाहें तो इसको डायरेक्ट अभी दूध में डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसको थोड़ी देर बाद डालूँगी और इसे जो है ना रख देंगे अभी साइड में। अब यहाँ पर मैंने ले लिया चिया सीड, यहाँ पर डेढ़ चम्मच के करीब, और इसे हम पानी में भिगा के आधे घंटे के लिए रख देंगे। अगर आपको ये नहीं पसंद है या आपके बच्चों को नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हम इसमें बनाने के लिए, इस ड्रिंक में बनाने के लिए अब हम बनाएंगे जेली। तो यहाँ पर इस तरह से मैंने जेली रखा है, इसमें दो पाउच होते हैं। ये मार्केट में बहुत ही आराम से मिल जाता है। यहाँ पर 500 सौ एम एल पानी को मैंने खूब अच्छी तरह से बॉईल कर लिया था। अब दोनों पैक को खोल के इसमें हम डालेंगे और इसको तुरंत खूब अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे करेंगे। इसे ठंडे पानी में नहीं बनाना, एकदम खौलते हुए पानी में ही बनाना है। बहुत ही आसान सा ही मतलब कि तरीका है इसको बनाने का। आप इसको पानी में डाल के एक बार इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और फिर इसको किसी प्लेट या थाली में डाल दीजिए और इसको आप 30 से 40 मिनट के लिए रख दीजिए ठंडा होने के लिए। अब यहाँ आप देखेंगे ना, दूध को मैं कढ़ाई में से निकाल के क्या की थी ना, इसको एक बर्तन में करके इसको फ्रिज में रख दी थी। दूध बहुत ही अच्छी तरह से ठंडा हो गया है। अब इसमें हम साबूदाने को डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे ताकि एक एक दाने जो है ना यहाँ पर अलग हो जाए। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से साबूदानों को हमने मिक्स कर दिया है। अब यहाँ पर हमें क्या करना है ना, ये इसे अब हम रखेंगे साइड में और यहाँ पर हम देखेंगे ना जेली भी हमारा बहुत ही अच्छी तरह से सेट हो गया है। अब इसे हमें करने हैं पीसेस। तो आप इसको छोटे बड़े जैसे पीसेस करना है ना उस हिसाब से आप इसके पीसेस कर लीजिए। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये इतना पारदर्शी है कि इसमें पता ही नहीं चल रहा है कि चाकू हम कहाँ चला रहे हैं। हम अंदाजे से इसमें चाकू चलाते जाएंगे कुछ इस तरह से। यहाँ पर जेली को मैंने थोड़े से जेली तो मैंने थाली में जमा रखे थे और थोड़े जेली को केक टिन में जमा रखा था। आप इसकी जो है ना लेयर जो है मतलब कि आप मोटा या पतला आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। मैंने यहाँ पर काफ़ी पतला जो है ना यहाँ पर जेली बना के रखा है। ये देखिए जब हम इसको निकालेंगे ना कुछ इस तरह से ये जेली प्लेट में निकलेगा। बहुत ही अच्छा लगता है देखने में और खाने में भी बहुत ही टेस्टी रहता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ना ज़्यादा बड़े ना ज़्यादा छोटे पीसेस रखे हैं, कुछ इस तरह से हमने इसके पीसेस कट रखे कर रखे हैं। अब इसे हमें क्या करना है ना, देखने में ये बहुत अच्छा लग रहा है। अब इसे हमें क्या करना है, अब इसे हम रखेंगे साइड में और हमने जो ड्रिंक बना के रखा है ना उसमें हमें इसे ऐड करना है। तो यहाँ पर मैंने जेली को ड्रिंक में डाल दिया है कुछ इस तरह से और यहाँ पर थोड़े से जेली रख लेंगे गार्निश करने के लिए। अब जेली को भी डाल के हम दूध में खूब अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब इसे हमें सर्व कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने ले लिए है तीन ग्लास और पहले इसमें चिया सीड डालेंगे, थोड़े थोड़े ही डालेंगे। अगर आपको बच्चे को नहीं पसंद है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। उसके बाद इसमें हम थोड़ी थोड़ी जेली डाल देंगे। इससे क्या होता है जब हम सर्व करते हैं ना देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैंने तीनों ग्लास में थोड़े थोड़े चिया सीड और थोड़े थोड़े जो है जेली डाल रखे हैं। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, इसमें हमने जो ड्रिंक बना रखा है उसे ऐड करेंगे। उससे पहले मैंने इसमें डाल दिया है आइस क्यूब। आइस क्यूब डालने से क्या होता है ना, ड्रिंक काफ़ी ठंडा रहता है और इसे पीने में भी बहुत अच्छा लगता है। अब इसमें हम ग्लासों में ड्रिंक को डालेंगे। बहुत ही healthy drink है। अगर आपका कुछ खाने का मन नहीं है ना तो आप इस तरह से ड्रिंक को बना के मतलब पीजिए, इससे आपका पेट भी भर जाएगा और जो है इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। तो एक बार आप मेरे कहने पर इस recipe को ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपके घर कोई गेस्ट आए या बच्चों के मतलब कोई डिमांड हो ना कुछ अच्छा पीने का, तो आप इसे बनाकर उन्हें दे सकते हैं। तो बहुत ही आसान सी recipe है। तो अगर आपको हमारी ये जो है ना Summer special drink ज़रा सा भी पसंद आया हो ना तो प्लीज़ video को लाइक करिएगा, channel को subscribe करिएगा, बेल आइकन की घंटी को प्रेस करना मत भूलिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। Recipe आपको हमारी कैसी लगती है कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी को ढेर सारा thank you.